हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ace Moms में, जहाँ हम आपको देते हैं बच्चों और महिलाओं से जुड़ी हुई ढेर सारी ज़रूरी जानकारियाँ। दोस्तों, स्विमिंग की अगर मैं बात करूँ तो आप में से कई लोग ये जानते होंगे कि इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। और अगर हम बच्चों की स्विमिंग की बात करें तो ये उनके शारीरिक और मानसिक विकास के लिए बहुत ही अच्छी एक्टिविटी और स्पोर्ट है। और मुझे लगता है कि हर बच्चे को स्विमिंग ज़रूर आनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि स्विमिंग से बच्चों को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, जो है कि बच्चों के लिए स्विमिंग के फ़ायदे। पहला है इट बिल्ड्स अप मसल्स। आपने देखा होगा कि जब आप पानी में हाथ डालते हैं तो आपकी मूवमेंट स्लो हो जाती है। उसी तरीके से जब हम स्विमिंग करते हैं तो हमारी बॉडी पर भी एक प्रेशर पड़ता है, जिससे हमारी मसल्स बनती हैं और हम एक्टिव रहते हैं। तो अगर हम स्विमिंग करेंगे या अपने बच्चे को स्विमिंग सिखाएंगे तो उससे मसल डेवलपमेंट होता है। दूसरा फ़ायदा है कि इट्स गुड फॉर बोन्स। बच्चे जितना फिजिकली एक्टिव रहेंगे उतना ही अच्छा उनकी हड्डियों का विकास भी होगा। और स्विमिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें फिजिकल एफर्ट ज़्यादा लगता है तो उनकी बोन्स भी अच्छे से डेवलप होती हैं। तीसरा है इट मेक्स बॉडी फ्लेक्सिबल। शरीर में लचीलापन भी स्विमिंग से आता है, क्योंकि स्विमिंग करते वक्त टर्न लेना होता है, हाथ पैर प्रॉपरली चलाने होते हैं, जिससे बच्चों की मसल्स लूज होती हैं और बॉडी का मूवमेंट अच्छा होता है। जिन बच्चों की बॉडी फ्लेक्सिबल नहीं होती उनको मसल्स पेन, जॉइंट पेन, ये सब बहुत जल्दी होने लगता है। तो इसलिए स्विमिंग इसके भी काम आती है। चौथा फ़ायदा है इट सेव्स फ्रॉम ओबेसिटी। जैसे कि मैंने बताया कि स्विमिंग करते वक्त बॉडी पर काफ़ी प्रेशर पड़ता है, तो जाहिर है कि जब वो स्विमिंग करेंगे तो बॉडी फैट भी कम होने लगेगा और वज़न भी सामान्य रहेगा और एक महीने में आप खुद ही फ़र्क देखेंगे। इसका मतलब ये मत सोचिएगा कि जो बच्चे दुबले पतले हैं वो और दुबले हो जाएंगे। एक्चुअली क्या होता है कि स्विमिंग से बॉडी फिट रहती है। बच्चे अगर बहुत ज़्यादा दुबले हैं तो उनकी भूख खुलेगी, वो प्रॉपर diet लेने लग जाएंगे। पांचवा फ़ायदा है it gives relief from depression. Swimming करते वक्त पानी में रहना एक ठंडक देता है और बॉडी भी एक्टिव रहती है। जब हम स्विमिंग करते हैं तो हमारी बॉडी एक एंडोर्फिन्स नाम का हैप्पी हार्मोन रिलीज करती है, जिससे हमें खुशी महसूस होती है और डिप्रेशन कम होने लगता है। इसलिए कोशिश कीजिए कि बच्चा एक नहीं तो आधा घंटा तो स्विमिंग करे ही। छठा फायदा है इट एनहांसेस कंसंट्रेशन। स्विमिंग सीखते वक्त भी काफ़ी सारी ट्रिक्स यूज़ होती हैं जिससे वो परफेक्ट स्विमिंग कर पाते हैं और पूरे कंसंट्रेशन के साथ उन्हें ये करना होता है, क्योंकि उनको पता है कि उनकी एक गलती और उन्हें पानी में सफोकेशन होने लगेगा। जब ये बारीकियां बच्चे सीखते हैं तो उनका माइंड बूस्ट होता है और उनकी अलर्टनेस भी बढ़ती है, जिससे उन्हें जनरली भी बहुत फ़ायदे होते हैं। सातवां है इट बूस्ट इम्यूनिटी।
जब शरीर एक्टिव रहेगा तो उनको हर बीमारी से लड़ने की शक्ति भी मिलेगी और इसीलिए स्विमिंग से इम्यूनिटी भी मजबूत होती है। इसका आठवां फायदा है कि it is good for heart health. Swimming करने से ह्यूमन हार्ट भी प्रॉपर फंक्शन करता है, जिससे बच्चों को दिल संबंधी बीमारियां भी नहीं होती क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन बना रहता है। इसका अगला फायदा है कि it improves balance and posture. Swimming करने से उनको अपनी बॉडी को बैलेंस करना पड़ता है, किस समय बॉडी किस तरह से रखनी है ये उन्हें सिखाया जाता है, जिससे बच्चों का बैलेंस और पोस्चर यानी कि उनके शरीर की बनावट अच्छी होती है और बॉडी को एक अच्छा शेप मिलता है। जो बच्चे झुक के खड़े होते हैं, झुक के बैठते हैं, उनके लिए भी स्विमिंग एक बहुत अच्छी एक्टिविटी है। दोस्तों, स्विमिंग सीखने का दसवां फायदा है कि इट एनहांसेस स्लीप. स्विमिंग में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, जिससे शरीर थक भी जल्दी जाता है। बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है कि जब हम नहा के आते हैं तो हमें नींद अच्छी आती है क्योंकि बॉडी रिलैक्स हो जाती है, और स्विमिंग से भी बिल्कुल ऐसा ही होता है जो बच्चों को एक अच्छी नींद देता है। तो ये हैं कुछ फ़ायदे बच्चों को स्विमिंग सिखाने के। हमें लगता है कि स्विमिंग सीखना बस इसलिए ज़रूरी है ताकि कभी अगर ऐसी सिचुएशन आए कि बच्चा पानी में कहीं गिर जाए तो उसे तैरना आता हो। नॉर्मली लोगों की यही सोच होती है, लेकिन जैसे कि आप सबने जाना कि एक स्विमिंग के कितने सारे फ़ायदे होते हैं बच्चों की हेल्थ के लिए, तो मैं चाहती हूँ कि आप भी अपने बच्चे को स्विमिंग क्लासेस में ज़रूर डालें ताकि वो भी हेल्दी, फिट और एक्टिव भी रहें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ हमारे इस वीडियो से आपको ज़रूर हेल्प मिली होगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही अगर आपके कोई सवाल हैं इस वीडियो से रिलेटेड तो वो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे मैसेज भी भेज सकते हैं, उसका हैंडल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपसे शेयर कर दूंगी। जल्दी मिलेंगे हम अपने अगले और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपकी आज्ञा चाहती हूँ। नमस्कार।